अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, welcome to RAHBAR ACADEMY। देखिए बच्चों, जो आपके लिए गुड न्यूज़ है, जो कल से आपको मालूम पड़ गई हो गई कि आपके जो syllabus में है वो कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस जो पूरे भारत में और पूरे देश में जो फैल रहा है, उसके बाद जो है कई स्टेट ने, कई रियासतों ने, जैसे सी बी एस ई ने भी अपना syllabus जो है आ, कम किया है। तो इसी तरह maharashtra हुकूमत ने भी यहाँ पर आपके जमात एक से लेकर पहली से लेकर बारहवीं तक के तमाम syllabus को 25% जो है कम कर दिया गया, यानी आपको सिर्फ 70% ही जो है पढ़ाई करना है और 70% पढ़ाई करने के बाद ही आपको बोर्ड का एग्ज़ाम जो है वो 70% syllabus में से ही सवालात जो है आने वाले हैं। तो आप syllabus में से कौन-कौन से जो सवालात है, कौन-कौन से topic है, कौन-कौन से मश्क है जो, या कौन-कौन से यूनिट है जो आपके हिंदी, मराठी, इंग्लिश में निकल गए हैं, तो वो सब मैं यहाँ पर अभी बताऊंगा आपको। उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, अलजेब्रा, ज्योमेट्री और साइंस वन, इतने सब्जेक्ट का जो है उर्दू में बताऊँ कि जो सर्कुलर आया है गवर्नमेंट का, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट सर्कुलर आया है, लेकिन बच्चों वो जो है मराठी में है और वो सब लोगों को समझेगा नहीं, ख़ास तौर से आप लोगों को तो बिल्कुल नहीं समझेगा, तो इसलिए मैंने उर्दू में इसका तर्जुमा करके मैं यहाँ पर आपको वो बताऊँगा। तो बच्चों ठीक है, आप देखते हैं कौन-कौन से सबक से, कौन-कौन से सब्जेक्ट से, इंग्लिश से, हिंदी से, मराठी से, अलजेब्रा से, ज्योमेट्री से क्या-क्या यहाँ पर कम किया गया है। तो आप उसको नोट कर लीजिए, या नोट नहीं भी करेंगे तो मैं आपको वहाँ पर आपको मिल जाएगा ग्रुप में, अगर आप ग्रुप में शामिल हैं मेरे तो आपको वहाँ पर ये दस्तयाब हो जाएगा, मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं उर्दू का बताता हूँ आपको कि उर्दू में जो क्या-क्या जो सबक जो है क्या-क्या कम हुए। तो आप देखेंगे यहाँ पर, देखिए शुमार नंबर एक यानी मौलाना हसरत मोहानी सबक का उन्वान, पूरा सबक जो है यहाँ से निकाल दिया गया है। तो ये बहुत अच्छी बात है आपके लिए, सबक आपको पढ़ना ही नहीं है। दूसरा है पेज नंबर बयालीस पे देखेंगे आप, 42 पे, तो जलते परों से उड़ान, ये भी पूरा सबक जो है निकाल दिया गया है, ठीक है, ये याद रखिए। पेज नंबर बावन पे देखिए, बादशाह अकल और दिल, पूरा सबक जो है ये आपके दसवीं के निसाब से निकाल दिया गया। अभी सिर्फ 2020 और 21 के लिए, मतलब अभी जो अगला बोर्ड का एग्जाम आएगा उसमें बच्चों आपको ये सवाल, ये जो क्वेश्चन, ये सबक नहीं आने वाले। सबक नंबर 10, 5, 8, 10। अब पेज नंबर 71 पे देखेंगे आप लोग तो वहां पर मिलेगा आपको तज़हीक रोजगार। तज़हीक रोजगार ये एक नज़म है जिसमें ये पूरा सबक यहाँ से निकाल दिया गया है आपके syllabus से। उसके बाद है पेज नंबर 87 पे चलो कि आज, ठीक है, ये सबक का उन्वान है, सातवां सबक है आपका, ये पूरा सबक हज़फ किया गया है। और पेज नंबर तिरासी पर देखिए गज़लियात है। अब गज़लियात में सिर्फ सिराज औरंगाबादी मुसाफा बानी और मखमूर सईदी की गज़लों को हज़फ़ किया गया है। अब आपको अच्छी से गज़ल में कौन कौन सी गज़ल, कौन कौन से शायर की गज़ल जो है वो यहाँ से निकाल दी गई, हज़फ़ की गई मतलब खारिज कर दी गई, निकाल दी गई है, है ना। तो ये सिर्फ 2020 और 21 के लिए याद रखिए, हाँ, क्योंकि ये जो कोरोना फैला हुआ है उससे आपके जो पढ़ाई का नुकसान हो रहा है, तो उसके लिए ये जो है कदम उठाया गया है। तो सिराज औरंगाबादी, मसहफ़ी बानी और मखमूर सईदी की गज़लों को हज़फ़ किया गया है। तो ये नाम आप अच्छे से याद रखिए, इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद पेज नंबर 99 पे रुबाइयात जो है आपके, रुबाइयात में सिर्फ किशन प्रसाद शाद, जमील मजहरी की रुबाइयों को हज़फ़ किया गया। मतलब इनकी जो रुबाई है, जितनी भी रुबाई होंगी उर्दू की किताब में आपकी, जो सिर्फ किशन प्रसाद और जमील मजहरी की रुबाई है, इसको यहाँ से आपके जो उर्दू के syllabus से जो है अभी फ़िलहाल निकाल दिया गया है। उसके बाद कतात जो है, कतात का पूरा सबक हज़फ़ कर दिया गया है, मतलब निकाल दिया गया है। तो बच्चों ये उर्दू के था आपका, इसमें देखिए लिखा है मंदरजा वाला असबाक में शामिल कवायद का पूरा हिस्सा बनवान उमली कवायद पढ़ाया जाए। मतलब ग्रामर आपको, ग्रामर हर सबक में से आएगा, ये याद रख लिए। यहाँ पर नोट लिखा हुआ है कवायद का पूरा हिस्सा, मतलब हर एक में से आपको ग्रामर आना है, ग्रामर को हज़फ़ नहीं किया गया, भले ही पूरा पूरा सबक जो है यहाँ से निकाल दिया गया, लेकिन ग्रामर को हज़फ़ नहीं किया गया, ग्रामर को नहीं निकाला गया, तो ग्रामर आपको पूरा पढ़ना है, ठीक है। तो ये उर्दू का कुछ था, आपको आप इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसको लिख लेंगे, या अगर आप मेरे ग्रुप में है तो आपको ये पूरा पीडीएफ मिलेगा, वहाँ पर सब सब्जेक्ट का मिलेगा आपको। तो चलिए अगले सब्जेक्ट जाते हैं, देखिए मराठी कंपोजिट, यानी चाल जो आपका चालीस मार्क्स का पेपर है उसमें दस मार्क्स आपके ओरल के रहते हैं। तो मराठी कंपोजिट में आपको देखिए कौन कौन से जो है, देखिए यहाँ पर पहले बता दूं, text book के आपका जो किताब है, दरसी किताब, उसके सब पेज नंबर नौ से ग्यारह, तो एक चौथा सबक है चिल्ड्रंस ऑफ हेवन, ये पूरा निकाल दिया गया। चिल्ड्रंस ऑफ हेवन ये सबक ही पूरा निकाल दिया गया है, तो इसको लिख लीजिए आप, चिल्ड्रंस ऑफ हेवन ये सबक आपको नहीं आने वाला है। उसके बाद है देखिए यहाँ पर देखिए तरफ है ना, अगला बढ़ता हूँ मैं, तो यहाँ पर देखिए text book number text book पे चौबीस से सत्ताईस बच्चों ये तरफ एक सबक है आपका, नौवा सबक है आपके मराठी कंपोजिट में, अंतर भारती बुक में, तो उसको भी निकाल दिया गया है, ठीक है। और पेज नंबर चालीस से इकतालीस ये देखो भल्ल गाड़ी, भल्ल गाड़ी दादा है ना, ये भी आपके सबक से जो है चौदह नंबर का सबक, ये भी आपके सबक से जो है निकाल दिया गया है बच्चों। तो ये मराठी संयुक्त यानी मराठी कंपोजिट जिसको कहते हैं, जिन्हें आपका चालीस मार्क्स का जो हाफ मराठी हाफ हिंदी होता है, उसमें उस मराठी में से जो इतने सबक को यहाँ से निकाल दिया गया है। तो आपके आप सबक बहुत कम बचे हैं, इन्हें पूरे पूरे यहाँ से सब असबाक को जो है वो निकाल दिया गया, ये याद रखिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हिंदी कंपोजिट के ऊपर बच्चों। तो हिंदी हिंदी कंपोजिट आप देखोगे तो इसमें देखिए पहली इकाई।
दो लघु कथाएं, यानी पेज नंबर 24 से 26 लघु कथा। अब वो पूरा पार्ट यहाँ से जो है क्या है, रुचि लेकर पढ़ सकते हैं। मतलब अगर आपको इसमें ख्वाहिश है, आपको इसमें मतलब अच्छा लग रहा है या आपको पसंद है तो उसको रुचि लेकर, मतलब आप आपकी ख्वाहिश है तो पढ़ सकते हैं, लेकिन उपयोजन लेखन छोड़कर, है ना, ये उपयोजन लेखन छोड़कर आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये पूरा पार्ट जो है यहाँ से निकाल दिया गया है, ठीक है। उसके बाद है करमवीर, पेज नंबर 27 से 28 आप देखेंगे तो ये प्रेरक कविता, यानी एक कविता है, प्रेरक कविता, पूरी कविता जो है ये यहाँ से अध्यापन हेतु अच्छा है, सौम्य अध्यापन हेतु अच्छा है विचरण, है ना। तो यहाँ पर उपयोजन लेखन छोड़कर, उपयोजन लेखन छोड़कर, ये याद रखिए, वाचन द्वारा भाव समझ आ, समझ सकते हैं, ठीक है। दूसरी इकाई, अब दूसरा यूनिट जो है आपका हिंदी का, उसमें दो गजलें हैं, चालीस बयालीस, पेज नंबर बयालीस और तिरालीस, गजल पूरा पाठ, भाषा बिंदु उपयोजित लेखन छोड़कर, यानी भाषा बिंदु ये उपयोजित लेखन और उपयोजित लेखन ये छोड़कर गाकर आनंद ले सकते हैं, ठीक है। ये ये बताया आपको यहाँ पर, यानी क्या क्या दो हज़ार बीस और इक्कीस में आपको यहाँ पर हजफ किया गया है। अब उसके बाद है प्रकृति संवाद निषद, पूरा पाठ, पाठ द्वारा आनंद ले सकते हैं, मतलब पाठ तुम पढ़ के उसकी खुशी बना सकते हैं, मतलब उसको ले सकते हो, पढ़ सकते हो, लेकिन पूरा पाठ यहाँ पर जो है वो निकाल दिया गया ना। अब ये संव्य अध्यापन पाठों और उनमें संबंधित प्रश्नों को मूल्यमापन में ना पूछे, यानी ये जितने जो सबक है, यूनिट वन में सातवां और आठवां सबक, यूनिट दो में चौथा और सातवां सबक, ये आपके syllabus में बोर्ड के एग्जाम में नहीं आने वाला है, ये आप अच्छे से लिख कर रख लीजिए। लेकिन इसमें क्या, इन पाठों में आए भाषा बिंदु और उपयोजित लेखन, यानी व्याकरण, यानी जो ग्रामर है वो और भाषा बिंदु, ये आपको इसकी कृतियाएं आएगी, मतलब इसकी एक्टिविटी आज आएगी बोर्ड के एग्जाम में। तो ये सब चीजें आपको बहुत ध्यान से देना पड़ेगा बच्चों कि कौन क्या सबक तो निकल गया है लेकिन उसमें से भी कुछ आने वाला है, तो क्या आने वाला है ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, आप उसको पढ़ सकते हैं, यानी उसके ग्रामर आ सकते हैं, उसमें से कृतियाँ मतलब उसकी जो है एक्टिविटी आ सकती है, अमली काम उसमें आ सकता है, कृति आपको बनाने के लिए उसमें से ग्रामर से आ सकता है, या उपयोजित लेखन या बिंदु, भाषा बिंदु, ये जो चीजें हैं इस सबक में से, ये सबक जो सबक नंबर सात है, आठ है, चार है और सात है, है ना, ये इकाई पहले मतलब पहले यूनिट और दूसरे यूनिट का, तो इसमें से ये सबक तो उड़ गए, मतलब ये हजफ हो चुके हैं, मतलब गायब हो चुके हैं, मतलब निकल चुके हैं, लेकिन इसके व्याकरण यानी इसके ग्रामर आ सकते हैं, ठीक है। तो ये हिंदी का था बच्चों। चले आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज में आपको क्या क्या पूछा गया है, क्या क्या मतलब निकाल दिया गया है। तो देखिए लेसन नंबर यूनिट वन में।
भोली एक लेसन है आपका प्रोज है ना, तो ये यहाँ से देखिए क्या क्या निकाला है, डिटेल रिड्यूस कंटेंट, मतलब क्या क्या कंटेंट उसके अंदर से निकाला है। तो एक्टिविटी नंबर दो है, आप देखेंगे यहाँ पर बुक में, आपके text book में आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और text book में आप जाकर देखिए, इसमें से इंटायर प्रोज यानी पूरा प्रोज निकाल दिया गया है। टेक्स्ट टू है ना, यहाँ पर आप देखेंगे डिटेल ऑफ रिड्यूस, वार्मिंग अप, आप देखेंगे वहां पर इन्वॉल्व मिलेगा warming up, to pick out Hindi words alternative, यहाँ से ये निकाल दिया गया है। उसके बाद इंग्लिश वर्कशॉप एक्टिविटी नंबर एक से छः ये भी निकाल दी गई है। इंग्लिश वर्कशॉप एक्टिविटी नंबर सात आठ ये भी निकाल दी गई। This part will not be consider for evaluation, मतलब ये आपके एग्जाम में इसके ऊपर सवालात नहीं आएंगे, ठीक है। अब देखिए यूनिट नंबर दो पे आते हैं, तो चार अशारिया तीन है ना, four point three captain my captain poem है आपके पास, ये ये इंटायर पोएम निकाल दी गई, पूरी पोएम में से कुछ भी नहीं आ सकता आपको, ठीक है। पेज नंबर 142 पे आप देखेंगे आपके text book में तो आप उसको समझ जाएंगे। आप एक से 145 इंग्लिश वर्कशॉप एक्टिविटी नंबर एक से ग्यारह ये भी आपको एग्जाम में नहीं आने वाली है, ठीक है। तो ये सब याद रखिए जो आपको बताया जा रहा है। जॉन ऑफ आर्क ये एक सबक है आपका प्रोज है ना, 4.5 यूनिट वन यूनिट थ्री में, तो पेज नंबर एक सौ छप्पन से एक सौ इकसठ है। टेक्स्ट इंटायर प्रोज यानी पूरा टेक्स्ट वहां से पूरा इंटायर प्रोज निकाल दिया गया है। इंग्लिश वर्कशॉप में से एक्टिविटी एक से छह निकाल दी गई है और इंग्लिश वर्कशॉप एक्टिविटी सात निकाल दी गई है। तो ये जो एक्टिविटी आपको निकाल दी गई है ना, ये आपको पढ़ना ही नहीं है, इसको छोड़ देना है, इसको बिल्कुल नहीं हाथ लगाना है, क्योंकि ये आपके syllabus से ही निकाल दी गई है एग्जाम के लिए। तो ये जितनी यहाँ पर है यूनिट वन, यूनिट वन में देखिए पेज नंबर दिया हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये जो है तमाम चीज़ें यहाँ से जो है निकाल दी गई है, आपको इसको स्टडी नहीं करना है, ठीक है। थोड़ा और इंग्लिश में और है बाकी देखिए यूनिट फोर जो है उसमें फोर पॉइंट सिक्स है ना, brave heart dedicated to science and humanity prose है ये 165 से 168, ये इंटायर टेक्स्ट जो है प्रोज का वहां से निकाल दिया गया है। और इंग्लिश वर्कशॉप में जो एक्टिविटी एक से सात है और इंग्लिश वर्कशॉप एक्टिविटी नंबर आठ, ये जितनी एक्टिविटी है ये आपके एग्जाम में नहीं आने वाली बच्चों। इन बोर्ड एग्जामिनेशन पेपर देखिए नीचे नोट लिखा हुआ है, वो नोट पढ़ रहा हूँ मैं। Activity sheet question number one जो लैंग्वेज स्टडी होती है, activity A three B three and four of seen unseen passage and question number five B two dialogue writing are usually based on warming up chit chat activities and language study. Therefore, teacher should deal with all the warming up chit chat and language study activities through the subsequent test are reduced. अब देखिए यहाँ पर आपको क्या बोला है कि अब ये टीचर के ऊपर डिपेंड है, should deal with all the warming up chit chat and language study activities through the subsequent text are reduced. अब देखिए आप इसका टेंशन मत लीजिए। अब क्या है, जब स्कूलें खुलेंगी ना तो आपको इसके बारे में बहुत डिटेल में बताया जाएगा कि आपको क्या मतलब किस तरह से वो वार्मिंग अप के ऊपर जो है वो एक्टिविटीज़ और वो चिट चैट लैंग्वेज स्टडी जो क्वेश्चन नंबर वन में जो आती है, आपको जब पेपर पैटर्न बताया जाएगा तो उसमें आपको ये बताया जाएगा। आप बिल्कुल इसमें मतलब जहनी तनाव मत लीजिए, बल्कि आप खुश होइए कि आपका syllabus कम हो गया, आपके जहन का जो तनाव है वो थोड़ा कम होना चाहिए आप, ठीक है। आगे बढ़ते बच्चों, ये इंग्लिश का था।
देखिए अलजेब्रा में क्या क्या खत्म हुआ है, है ना। तो अलजेब्रा में आप देखते हैं आप क्या क्या यहाँ पर हज़फ हुआ है। तो ये लिख लीजिए आप, या आप अगर नहीं भी लिखते हैं तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पेज नंबर टू पे अमली काम है, मिसाल नंबर दो है, और ये अमली काम आपकी हमजाद मसावत की, दो मुतगरी खत्ती मसावत की, ये अमली काम एक्टिविटी है, ये एक्टिविटी नहीं आएंगी, इसको आप लिख लीजिए अमली काम नंबर दो। और उस पर जो मिसाल है वो मिसाल भी नहीं आएंगी, मतलब हल करदा मिसालें जो है ना वो भी आती थी एग्जाम के, हाँ याद रखिए, तो वो अब एग्जाम में नहीं आएंगी। कौन से पेज नंबर दो के, पेज नंबर तीन के बाद अमली काम नहीं आएगा, मिसाल नहीं आएंगी। और ए वन पॉइंट वन का तो पहला सवाल है, वन वन पॉइंट का पहले सवाल का चौथा, वन पॉइंट वन के पहले सवाल का चौथा जो है वो नहीं आएगा आपको, वो आपके किताब में से निकाल दिया गया, बोर्ड के एग्जाम में नहीं आएगा। और वन पॉइंट वन के दूसरे सवाल का, यानी वन पॉइंट वन में सवाल नंबर दो का पहला पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा, तो एक अशारिया एक जब आप देखेंगे, उसको खोलेंगे text book किताब खोलेंगे तो उसके दूसरे सवाल का पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा, ये सवाल आपको एग्जाम में नहीं आने वाले पेज नंबर पाँच पे, ठीक है। इसी तरह एक अशारिया तीन का पहला सवाल और अमली काम सोलह, ये भी नहीं आने वाला, पेज नंबर सोलह पे जो है अमली काम है और वन पॉइंट थ्री है, ठीक है, ये भी नहीं आने वाला है। और पेज नंबर सत्रह पे आप देखोगे, सत्रह अठारह पे, तो मिसाल नंबर एक और दो जो हल करदा मिसाल है आपकी, वो भी आपको एग्जाम में नहीं आ रही, तो आप उसको कट कर दीजिए वहां से, मतलब आप निशान लगा लीजिए कि ये कट है, ठीक है। और पेज नंबर उन्नीस पे देखेंगे तो पूरी एक अशारिया चार पूरी मश्क जो है वो हार्ड मश्क है, मतलब वो थोड़ी मुश्किल मश्क थी, वो पूरी निकाल दी गई है, ठीक है। और मजमूए सवालात में से सवाल नंबर छः के पूरे सवालात वहां से निकाल दिए गए, जो 1.4 में सवालात थे उसी के मुताबिक सवाल नंबर, उसी बेस पर ये सवाल नंबर छः था जो मुश्किल सवालात थे। तो मजमूए सवालात में से सवाल नंबर छः है, आप उसको काट दीजिए text book में से, ठीक है। पेज नंबर अट्ठाईस पे आपको मिलेगा। तो ये दो मुतगैर खत्ती मसावत का था। अब मुरब्बई मसावत में देखेंगे तो मुरब्बई मसावत में बच्चों कामिल मुरब्बे के जो है ना पूरा तरीका निकाल दिया गया है। कामिल मुरब्बे का आपको सवाल नहीं आएगा, ठीक है, ये याद रखिए। उसकी मिसाल भी नहीं आएंगी और उसके जो पेज नंबर 37, 38 पे जो मिसाल है और उसको किस तरह हल करने का है वो भी नहीं आएंगी। और पेज नंबर टू अशारिया तीन, दो अशारिया तीन पूरी मश्क को आपको निकाल दी गई मुरब्बई मसावत से, और उसके ऊपर जो मिसाल है हल किया है, जो टू टू दो दो अशारिया तीन के जो मिसाल जो हल की हुई थी वो मिसाल भी पूरी निकाल दी गई है ना, हल करदा मिसाल। अब मुरब्बई मसावत की तरसीम तो वैसे भी आपको एग्जाम में आती नहीं है कभी वो, और उसको निकाल भी दिया गया इस साल। मुरब्बई मसावत ज़ाब्ते की मदद से जो हल करना है आपको, आपने मेरा वीडियो देखे होंगे, अगर नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देखिए, उसमें मुरब्बई मसावत के ज़ाब्ते की मदद से जो हल करना है ना, उसमें एक्टिविटी नहीं आएंगी, मतलब बॉक्सेस बन के ज़ाब्ते की मदद से कोई सवाल नहीं आएगा। तो ये आप लिख लीजिए कहीं पर भी।
पेज नंबर तिरालीस पे जितने भी सवाल है ज़ाब्ते की मदद से हल कीजिए, उसमें से आपको एक्टिविटी नहीं आएगा, मतलब अमली काम नहीं आएगा, है ना। तो जैसे अमली काम कहीं से भी आ सकता, कोई भी सवाल के बॉक्स बना के दे सकता है, तो ज़ाब्ते की मदद वाले के अमली काम आपको नहीं आएंगे। और जज़रों का मजमुआ जो है ना, जज़रों का ताल्लुक, जज़रों का मजमुआ, अल्फ़ा जमा बीटा, अल्फ़ा माइनस बीटा, ये भी आपको नहीं आने वाला है, है ना, ये याद रखिए, ये भी आपको नहीं आएगा। और पेज नंबर 47 और 46 और 47 पे आप देखेंगे तो मिसाल नंबर 1 2 3 है, ये पूरी निकाल दी गई हल करता मिसाल, ठीक है। पेज नंबर 49 पे आएंगे बच्चों तो जज़रों का मजमुआ मश्क 2.5, पहले का 3 सवाल। जब वहाँ मैंने बोला था जज़रों का मजमुआ जो भी है वो आप छोड़ दीजिए, उसमें से कोई सवाल आपको आने वाला ही नहीं है जज़रों का मजमुआ, है ना। और जज़रों का मजमुआ मश्क नंबर 2.5 का पांचवा और छठा सवाल ये भी नहीं आने वाला है, क्योंकि ये सवाल भी जज़रों के मजमुए के ऊपर है। तो जो अल्फा और बीटे वाले सवाल है वो भी आपके जो है इसमें से निकाल दिए गए हैं, याद रखिए इसको। और मजमुआ सवालात जो है आपका मुरब्बई मसावत का मजमुआ सवालात, उसके पहले का छठा सवाल, देखिए मैं क्या बता रहा हूँ, आप वो छोड़ दीजिए। कौन सा, वो जो पहले क्या है वो एमसीक्यूज है, है ना। प-, सवाल नंबर 50 पे जाए, पेज नंबर 50 पे जाएंगे आप तो आपको वहां पर नजर आएगा 53 पे कि मजमुए सवालात के पहले का यानी एमसीक्यूज का छठा एमसीक्यूज भी नहीं आने वाला आपको, ठीक है। अब अगले पेज पे आते पेज नंबर 54 पे आप देखेंगे तो मजमुए सवालात का 10वां सवाल भी आपको नहीं आने वाला बच्चों, मजमुए सवालात का 10वां सवाल भी आपको नहीं आने वाला है, तो उसको भी आप कट कर दीजिए, स्टडी मत कीजिए। तो मुरब्बई मसावत के थे। अब हिसाबी तसाउत में से सब आने वाला है, हिसाबी तसाउत का एक भी सवाल स्किप नहीं है, हिसाबी तसाउत का एक भी सवाल कट नहीं है, पूरे के पूरे सवालात आपको हिसाबी तसाउत के आने वाले हैं। अब माशी मनसूबाबंदी में से बहुत ज़्यादा कट हो गया है, पूरी एक मजमूए सवालात ख़त्म हो गई है, पूरी एक मश्क चली गई है। देखिए यहाँ पर बताता हूँ मैं, पेज नंबर 94 पे कंपोजिशन स्कीम के जितने भी सवालात थे, तो कंपोजिशन स्कीम के वैसे भी सवालात है नहीं आपके इसमें, लेकिन जो भी अगर होंगे वो ख़त्म हो गए। और पेज नंबर 96 पे इंटीग्रेटेड जीएसटी है, मतलब आईजीएसटी इसको बोलते हैं, वो भी निकल चुकी है। और पेज नंबर 97 पे से नाइन्टी एक सौ आठ, देखो सत्तानवे से लेकर 108 मश्क नंबर चार अशारिया तीन, ये लगा लीजिए आप। और जितने भी शेयर के सवालात है, म्यूचुअल फंड के सवालात है, जो वो तमाम के तमाम सवालात पूरे सबक से निकल चुके हैं। सिर्फ आपको जीएसटी वाले सवालात पढ़ना है। शेयर और म्यूचुअल फंड की पूरी एक मजमूए सवालात है, मजमूए सवालात चार बी, पूरी मजमूए सवालात पूरी वहां से निकाल दी गई है।
तो मश्क नंबर चार अशारिया तीन जो शेयर पर है और म्यूचुअल फंड पर है और मजमू सवालात चार बी, मजमू सवालात दो है, एक चार ए है और एक चार बी है। तो चार बी आपको पढ़ना नहीं है, चार बी पूरा निकाल दिया गया है, वो सिर्फ शेयर के सवाल आते हैं उसके ऊपर। तो ये माशी मनसूबाबंदी में से काफ़ी कुछ यहाँ से पूरा निकाल दिया गया है। तो ये याद रखिए, आपको सिर्फ मजमू सवालात, एक ही मजमू सवालात पढ़ना है चौथे सबक में से, और 4.1, 4.2, 4 बस इतना पढ़ना है। 4.3 भी आपको पढ़ना नहीं है बच्चों, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम। तो देखिए शुमारियात में से जो मफरूज़ा मियानिया का तरीका है, आप पेज नंबर 132 से 137 तक, 132 से 137 तक जितने भी सवालात उसके ऊपर हल करता है मफरूज़ा मियानिया से, गुरेज मरहले से, उसमें से कोई भी सवाल नहीं आएगा। यानी पूरे सबक में शुमारियात में से आपको गुरे मरे मफरूज़ मियानिया का तरीका और गुरेज मरहले का मियानिया का तरीका, ये एक तरीका है। जब आप सबक पढ़ेंगे तो उसमें समझ में आएगा कि मियानिया मालूम करने का एक तरीका है, मफरूज़ा तरीका और गुरेज मरहले का तरीका, ये दो तरीके ख़त्म हो गए, सिर्फ एक तरीका बचा है अभी, कौन सा? डायरेक्ट मेथड, यानी रास्त तरीका जिसको कहते हैं, बस एक ही तरीका बचा है, वो आपको करना है। तो बहुत ज़्यादा कम हो गया बच्चों शुमारियात में भी और उसमें भी, माशी मनसूबाबंदी में भी। अब देखिए पेज नंबर 138 पे आएंगे तो 6.1, छः अशारिया एक में ये क्वेश्चन है दो चार पाँच छः, और ये कौन से क्वेश्चन है मालूम है? मफरूज़ा के और गुरेज मरहले के। तो ये दो चार पाँच छः इसको काट दीजिए text book में से, इसको text book में से काट दीजिए, ठीक है। आप लेकर text book लेकर बैठिए, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो text book लेकर बैठिए और उसमें से काटते जाइए जो सवाल यहाँ पर है। तो सब आप text book सबसे पहले ले लीजिए, ठीक है। तो उसको अगर आप देख रहे होंगे तो वापस से वीडियो शुरू कीजिए, text book लीजिए और उसको कट करते जाइए। 138 पे जो आपका 6.1 है मश्क, उसमें से दो चार पाँच छः तो बता दिया मैंने। 159 पे जो है दायरवी तरसीम पढ़ना, यानी दायरवी तरसीम दी जाती थी और उसके ऊपर सवालात दिए जाते थे, तो वो सवालात भी नहीं आएंगे। आप दायरवी तरसीम बनाने के लिए आएंगी, दायरवी तरसीम सिर्फ बनाना है आपको। दायरवी तरसीम देखकर सवालात के जवाबात लिखने वाला एक कई सवालात थे, वो तमाम के तमाम सवालात आपके यहाँ से निकाल दिए गए, हज़फ कर दिए गए। तो आप पेज नंबर 159 और 160 पे देखेंगे तो मिसाल है उसके ताल्लुक से, ये भी नहीं आएंगे। और 164 पर देखेंगे तो मश्क छः अशारिया छः का पांचवा और छठा सवाल, छः अशारिया छः का पांचवा और छठा सवाल उसको कट कर दीजिए। और मजमूए सवालात के पहले का पहला, मजमूए सवालात के पहले का पहला सवाल भी वो कट कर दीजिए। जैसा मैंने बता रहा हूँ वैसा आप कट करते जाइए आपके text book में फौरन फौरन। पेज नंबर 165 पे आप देखिए तो मजमूए सवालात जो शुमारियात का मजमूए सवालात है उसका दूसरा भी नहीं आएगा और चौथा भी नहीं आएगा।
उसी मजमू सवालात का। और पेज नंबर 167 पे मजमू सवालात का चौदहवां सवाल भी नहीं आएगा और सोलहवां सवाल भी नहीं आएगा। तो मजमू सवालात में से कितने सवालात नहीं आएंगे? एक तो पांचवा छठा ये छः अशारिया छः का है, और पहला सवाल का पहला नहीं आएगा, और दूसरे दूसरा चौथा भी नहीं आएगा, सवाल नंबर चौदहवां भी नहीं आएगा, सवाल नंबर सोलहवां भी नहीं आएगा, ये शुमारियात में। और ये जितना दिया मैंने शुमारियात, आप इसको लेकर अपने बुक पर उसको टिक मार्क कीजिए, उसको कट कीजिए, ताकि आपको वो पढ़ना ना पड़े, ठीक है। और जब आप ये सवालात पढ़ोगे, आप स्कूल खुलेंगी या ट्यूशन जाओगे या ट्यूशन जा रहे होगे या नहीं जा रहे तो जाइए, उसके बाद जो आप वीडियो देखते होंगे तो उसमें जितने भी सवालात है वो सवालात आपको ये जो टिक मार्क कीजिए अपने बुक में और उसको पढ़ना नहीं है आपको, ठीक है। ज्योमेट्री में देखते हैं क्या क्या कम हुआ है। तो मुतशाबिहात में आप देखेंगे ज़ाविये के नासिब का मसला आपको आने ही नहीं वाला है। अब जब ज़ाविये के नासिब का मसला नहीं आएगा तो याद रखिए उसके ऊपर सवालात भी नहीं आएंगे, हाँ, थोड़े से कम का सवालात आएंगे, याद रखिए। तो मसला नंबर वो भी नहीं आएगा आपको, ज़ाविये के नासिब के मसले का अक्स भी नहीं आएगा, ठीक है। तीन मुतवाज़ी खुतूत का मसला भी नहीं आएगा, ये भी याद रखिए। और पेज नंबर ग्यारह पे इसे ज़हन नशीन कीजिए, वो आप देखेंगे खोलकर पेज नंबर ग्यारह, अभी आकर अगर आपके पास text book होगा, आपके पास किताब होंगी तो आप खोलिए, पेज नंबर ग्यारह देखिए, कुछ वहां पर दिया था, इसे ज़हन नशीन कीजिए, कुछ ज़ाविये के नासिब के मसला और वो तीन मुतवाज़ी खुतूत के मसले के बारे में दिया हुआ है, वो भी नहीं आएगा। मतलब यहाँ पर तीन मुतवाज़ी खुतूत के सवालात भी आप पढ़ना छोड़ दीजिए, ज़ाविये के नासिब के सवालात भी आप पढ़ना छोड़ दीजिए। हल करदा मिसाल देखेंगे पेज नंबर बारह पे, और एक एक्टिविटी है, वो हल करदा मिसाल जो पेज नंबर बारह पे वो भी नहीं आएंगी और उसका अमली काम भी नहीं आएगा। और अमली काम तेरह पेज नंबर तेरह पे देखेंगे एक एक्टिविटी है, वो भी नहीं आएंगी, हाँ याद रखिए इसको। अब मश्क एक अशारिया दो पर आते हैं, तो एक अशारिया दो पर आप पेज नंबर चौदह और पंद्रह देखेंगे, पेज नंबर चौदह और पंद्रह देखिए आपको समझ में आएगा। तो एक अशारिया दो का तीसरा सवाल, पांचवा सवाल, छठा सवाल, सातवां सवाल, आठवां सवाल, नौवां सवाल और ग्यारहवां सवाल, ये सवाल आपको नहीं आने वाले, कट कर दीजिए उसको वहां पर। अभी अगर आप, आपके पास अभी किताब होंगी बच्चों तो तीन पाँच छः सात आठ नौ ग्यारह का वहां पर कट कर दीजिए। मजमूए सवालात नंबर मजमूए सवालात में जो मुतशाबिहात का मजमूए सवालात है उसमें सवाल नंबर दस, सवाल नंबर आठ नौ दस ये कट कर दीजिए। पेज नंबर अट्ठाईस उनतीस पे आपको मिलेगा, पेज नंबर अट्ठाईस उनतीस पे आपको मिलेगा मजमूए सवालात नंबर आठ नौ दस। और पेज नंबर चौदह पे एक अशारिया दो है, उसका तीसरा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, ग्यारहवां ये कट कर दीजिए, ये आपको नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये सवालात आप देखकर आपके बुक में कट कर दीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, या या फीसागोरस के मसले पे आते हैं अब। तो फीसागोरस के मसले में जो है, फीसागोरस के मसले का जो इस्तेमाल था, मतलब इतलाक का मतलब क्या होता है मालूम है, यानी उसका इस्तेमाल। अब उसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है, इबारती सवालात में होता है। तो इबारती सवालात फीसागोरस के मसले के इतलाक के नहीं आएंगे, हाँ, याद रखिए। अपोलोनियस का मसला भी नहीं आने वाला, तो अपोलोनियस के मसले के ऊपर जितने सवाल है वो भी नहीं आने वाले, याद रखो। मश्क दो अशारिया दो।
सवाल नंबर एक से पाँच, ये तो आएँगे ही नहीं, इसको निकाल कट कर दीजिए। मश्क नंबर दो आचार्य पेज नंबर फोर्टी थ्री पे देखिए आपको मिलेगा। पेज नंबर तिरयालीस पर मश्क दो आचार्य दो, सवाल एक से पाँच, इसको निकाल दीजिए। मजमू सवाल पे आइए, सवाल नंबर छः, चवालीस नंबर पेज पे, सवाल नंबर छः, मजमू सवालात फीसागोरस का मजमू सवालात का सवाल नंबर छः, इसको भी कट कर दीजिए, ये भी आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है। वही मजमू सवालात में सवाल नंबर बारह, आठ, नौ, बारह, वो भी कट कर दीजिए, वैसी मजमू सवालात का आठ, नौ, बारह भी कट कर दीजिए और उसी मजमू सवालात का फीसागोरस का सत्रह, अठारह भी कट कर दीजिए। तो पेज नंबर पैंतालीस, पैंतालीस, छियालीस पर, पैंतालीस पर छठा कट कीजिए, पैंतालीस पर आठ, नौ, बारह कट कीजिए, छियालीस पर सत्रह और अठारह कट कर दीजिए। ये सवालात आपको एग्जाम में नहीं आने वाले हैं। तो ये बच्चों समझ गया फीसागोरस का। तो अब दायरे पे चलते हैं। अब दायरे में देखिए ममास काते के जाविये का मसला, ये मसला नहीं आने वाला है। आप पेज नंबर पचहत्तर पे जाइए, सेवेंटी फाइव पे, आपको वहां मसला दिखेगा, उसको काट कर दीजिए। और पेज नंबर छिहत्तर से बयासी, देखिए छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, इक्यासी, अस्सी, इक्यासी, बयासी, इस पे क्या क्या हुआ है। ममास काते मसला, वितरों के दाखिले, बैरूनी तकतात का मसला, तमाम मिसाल, मश्क मुकम्मल, यानी छिहत्तर, पेज नंबर छिहत्तर से बयासी जितने भी सवालात है उस पेज पर, उसमें से एक भी नहीं आने वाला है। उस पेज पर आपको एक मश्क भी मिलेगी, मश्क नंबर तीन आचार्य पांच, पूरी की पूरी मश्क कट कर दीजिए, तीन आचार्य पांच की पूरी की पूरी मश्क कट कर दीजिए, उसमें से कुछ भी नहीं आने वाला आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पेज नंबर 83 पे आएंगे, 83 पे तो मजमुए सवाल शुरू होता है दायरे का। वहां पे पहले सवाल का नंबर सात आप निकालिए पेज नंबर 83 और उस पर देखिए मजमुए सवालात एक का सवाल नंबर सात है ना, वो भी कट कर दीजिए। उसी मजमुए सवालात का नंबर तेरह और चौदह भी कट कर दिए, पेज नंबर 87 पे आपको मिलेगा। उसी मजमुए सवालात का सोलह और अठारह भी कट कर दीजिए, पेज नंबर अट्ठासी पे मिलेगा आपको 88 पर। उसी मजमुए सवालात का 89 पर पेज नंबर सवाल नंबर बाईस है, वो भी कट कर दीजिए। उसी मजमुए सवालात का सवाल नंबर 24 पेज नंबर 90 पे है, वो भी कट कर दीजिए, ठीक है। तो ये दायरे के है, आप उसमें से जो जो आपको देखे साफ साफ लिखा हुआ है, आप पेज नंबर देखकर वो सवालात कट कर सकते हो बच्चों। और हिंदेसी अमल के पूरे के पूरा सबक आने वाला है, उसमें से कुछ भी कम नहीं हुआ है। तो हिंदेसी अमल वैसे भी आसान सबक है, उसमें कोई कट करने की जरूरत नहीं थी बच्चों, बल्कि वो आपके लिए स्कोरिंग है, मतलब आप, आप उसमें मार्क्स हासिल कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स हासिल कर सकते हो, याद रखो। तो हिंदेसी अमल के जितने क्वेश्चन है उसको रिवीजन अच्छे से करो, उसके अंदर से क्वेश्चन के सवाल ज़्यादा आने वाले, हाँ तो याद रखिए। तो दायरे में से इतना कट कर दीजिए आप, जो मैंने अभी बताया आपको, जो जो सवालात है ये आप text book में देखिए पेज नंबर 83 और ये सब तमाम ये कट कर दीजिए। तो आप आगे बढ़ते हैं, हमारे पास हिंदेसी अमल में से कुछ सब आने वाला है, उसमें से कुछ कट नहीं है, उसमें कुछ हज़फ नहीं किया गया, उसमें से कुछ रिड्यूस नहीं किया गया है। मुअद्दद इल्म जैसा आते तो देखिए बच्चों, खत की ढलान जो है ना वो पूरी चली गई है।
खत की ढलान, वो पूरी ख़त्म हो गई है। उसमें देखिए आप पेज नंबर 16 में उसमें एक खत का ढलान का एक्टिविटी और वो भल करता मिसाल है, वो पूरी निकाल दीजिए आप वहाँ से, आप कट कर दीजिए। पेज नंबर 117 से 121 पूरे के पूरे सबक वो 117 से 121 ये सपात में, ये पेज में जितने भी सवालात हो गए सबको काट दीजिए। उसमें एक पूरी मश्क आएगी पाँच अशारिया तीन, उसमें पूरी एक मश्क आएगी पाँच अशारिया तीन, पाँच अशारिया तीन पूरी मश्क ही कट कर दीजिए, उसमें से एक भी सवाल नहीं आने वाला है। और 117 से 121 जो सफ़े है आपके पेज है, उसमें जो भी सवालात हो गए वो पूरे कट कर दीजिए, उसमें से कुछ भी नहीं आने वाला आपको। मजमूए सवालात एक का चौथा, मुअद्ददी इल्म हंदसे का मजमूए सवालात का पहला सवाल है उसका चौथा, और एक का सवाल नंबर एक का जो एमसीक्यूज है आपका, उसका चौथा एमसीक्यूज नहीं आएगा आपको, खाली जगह जो भरना पड़ती है। और सवाल नंबर दो का जो है फिर एक भी नहीं आएगा, दो भी नहीं आएगा, तीन भी नहीं आएगा। पेज नंबर 122 पे आपको देखो सवाल मजमूए सवालात में सवाल नंबर दो का एक दो तीन इसको कट कर दीजिए, ठीक है। मजमूए सवालात का, उसी मजमूए सवालात का मुहद्दिद इल्म हंदसे के मजमूए सवालात का नौवा दसवां बाईसवां ये कट कर दीजिए, नौवा दसवां बाईसवां सवाल ये आप कट कर दीजिए आपकी text book में। आप text book लेकर बैठिए, बार बार बोल रहा हूँ text book लेकर बैठिए और जो जो यहाँ पर नजर आ रहा है उसको कट करते जाइए तो आपका एक काम बच जाएगा, आसान हो जाएगा, ठीक है। तो मजमे सवालात का पहले का चौथा, जो चौथा एमसीक्यूज है खाली जगह भरने का, उसको कट कीजिए। और उसका दूसरे का मजमे सवालात के सवाल नंबर दो का पहला सवाल, दूसरा सवाल, तीसरा सवाल कट कर दीजिए। मजमू सवालात सवाल नंबर दस, नौ, दस, बाईस ये भी कट कर दीजिए। और इल्म मुसल्लस के कुछ भी कट नहीं हुआ, इल्म मुसल्लस के पूरे सवालात आपको एग्जाम में आने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री के, ठीक है। तो ये बच्चों थे। अब अगला सवाल, आ, ये हमारे पास एक बचा है मसाहत, है ना, मेंसुरेशन। तो उसमें देखिए पेज नंबर 156 से 160, पेज नंबर 156 से 160 पूरा काट दीजिए। पेज नंबर है उसमें जो भी सवालात है, उसमें जो भी मश्क है, पूरी मश्क वहां से उड़ा दीजिए। 156 से 160 के पेज में जितने भी सवालात है, जितनी भी मश्क है, ये आपको नहीं आने वाली। उस पर कोई भी सवाल हो, फिर चाहे उस पर मश्क हो चाहे कुछ भी हो, देखो उस पर एक मश्क मिलेंगी सात आचार्य चार, ये भी नहीं आने वाली आपको, मश्क सात आचार्य चार भी नहीं आने वाली है। पेज नंबर 161 पे आइए तो मजमूए सलात का सवाल नंबर 10, मजमूए सवालात में से सिर्फ एक सवाल वहां से पेज नंबर इकसठ पर से कटा है, सवाल नंबर 10, बाकी मजमूए सवालात के पूरे सवालात आपको आने वाले हैं। तो ये बच्चों आप इसको कट कर दीजिए, आपके text book में निशान लगा लीजिए। एक सौ छप्पन से 160 पूरा पेज ही कट कर दीजिए पे, पेंसिल से, आपको वो पढ़ना ही नहीं है। और 161 का दसवां सवाल पेज नंबर 161 पे मजमूए सवालात का सवाल नंबर 10 है, उसको कट कर दीजिए। तो बच्चों ये कुछ algebra, geometry, Urdu, English, Hindi, Marathi के थे। अब साइंस पे आते हैं।
तो साइंस के मैं फटाफट बताता हूँ, आप सिर्फ टिक मार्क साइंस की text book ले लीजिए और उसको टिक मार्क करते चलिए। तो साइंस वन का ही बताऊंगा सिर्फ मैं, साइंस टू का नहीं लिखा मैंने अभी। तो साइंस टू में देखिए पेज नंबर एक पे अब वो जो सर्च करना है ना आईसीटी टूल्स में सर्च कीजिए, वैसे भी एग्जाम में नहीं आता तो वो खत्म कर दीजिए आप। पेज नंबर दो पे देखेंगे आप सकली कुव्वत, पहला सबक बता रहा हूँ मैं, साइंस का तारुफ और दायरवी हरकत, इसको मत पढ़िए पेज नंबर दो पे। पेज नंबर पांच पे देखिए यकसा दायरवी हरकत है ना, वो भी मत पढ़िए। और उसमें एक करेगा आइए दिमाग पर जोर दे, वहां पर कुछ सवालात हो गए, वो सवालात को कट कर दीजिए। आइए दिमाग पर जोर दे के जो सवालात उसको कट कर दीजिए, पेज नंबर पांच में मिलेगा आपको। पेज नंबर छह पे देखिए आइए दिमाग पर जोर दे, वहां भी कुछ सवालात होंगे, उसको भी कट कर दीजिए। और एक बॉक्स बना हुआ क्या आप जानते हैं उस पर लिखा होगा, उसको भी कट कर दीजिए, क्या आप जानते हैं, पेज नंबर छह पर। फिर बच्चों पेज नंबर सात पे देखिए ऊपर की पहली लाइन, पेज नंबर सात पे ऊपर की पहली लाइन वो कट कर दीजिए, वो आपके एग्जाम में नहीं आने वाली है। पेज नंबर नौ पे आइए, कमियत और वजन, उसके बारे में जितना भी मालूमात है कमियत और वजन कट कर दीजिए, कमियत और वजन के कोई भी सवाल नहीं आने वाला है। और वहां पे देखिए कमियत और वजन के बाद एक नीला चौकोन होगा, नीला चौकोन बनाऊंगा आपकी किताब में, किताब लेकर बैठिए, बार बार बोल रहा हूँ किताब लेकर बैठिए, नीला चौकोन होगा, वो नीला चौकोन भी कट कर दीजिए। फिर पेज नंबर दस पे आइए बच्चों, पेज नंबर दस खोलेंगे आप तो वहां पर लिखेंगे क्या आप जानते हैं, और वहां पर लिखा होगा सकली लहरें, आपको एक चौकोन बन के मिलेगा, वहां पर चौकोन बना हुआ मिलेगा चौकटा, और चौकटे के बाहर लिखा होगा क्या आप जानते हैं, और वहां लिखा होगा सकली लहरें, तो वो कट कर दीजिए, वो आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है। पेज नंबर ग्यारह पे आइए, क्या आप जानते हैं, पेज नंबर ग्यारह पे क्या आप जानते हैं, जहां भी होगा वो कट कर दीजिए। पेज नंबर चौदह पे क्या आप जानते हैं, ये भी सवाल, उसके सवाल जो भी होंगे वो कट कर दीजिए। क्या आप जानते हैं कि जितने भी सवाल है वो कट कर दीजिए पेज नंबर ग्यारह और चौदह से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर सोलह पे देखिए, जरा याद कीजिए, ये कट कर दीजिए, एकदम शुरू में होगा, जैसे सबक शुरू होगा वहां पर। और वहां पर एक अनासिर की जमात बंदी, एक साइड हेडिंग हुई आपकी, आपको साइड हेडिंग दी गई है अनासिर की जमात बंदी, और वो शुरू होंगे गुज़िश्ता जमातों में, वो पूरा पैराग्राफ कट कर दीजिए, उसमें से कुछ भी नहीं आने वाला है। हाँ, पेज नंबर सत्रह पे आइए, क्या आप जानते हैं और न्यूलैंड के मुसम्मन का कुल्लिया, देखिए वहां पर लिखा होगा, मुकम्मल टेबल बना हुआ होगा वहां पर, एक टेबल, वो टेबल में से कुछ भी नहीं आने वाला है। न्यूलैंड्स के मुसम्मन का टेबल है वो, वो टेबल कट कर दीजिए, वो टेबल नहीं पूछा जाएगा आपको, उसमें से कुछ भी नहीं आएगा। न्यूलैंड के मुसम्मन का कुल्लिया छोड़ दीजिए पूरा, आप उसको पढ़ना छोड़ दीजिए, ठीक है। आप पेज नंबर अठारह पे आइए, सॉरी थोड़ा मैं कर लूं।
हाँ पेज नंबर अठारह पे आइए। साइंसदा का तारुफ है, मेंडलीफ मेंडलीफ के तारुफ है वहां पर, उसको कट कर दीजिए, वो नहीं आने वाला आपको। पेज नंबर उन्नीस पे जाइए, आइए दिमाग पर जोर दे, जितने भी सवालात होंगे पेज नंबर उन्नीस पे आइए दिमाग पर जोर दे, देखिए लिखा होगा, उसको सवालात तो कट कर दीजिए। पेज नंबर इक्कीस पे आइए, वहां पर भी होगा आइए दिमाग पर जोर दे, उसके जो सवालात होंगे वो सवालात कट कर दीजिए। उसके बाद नंबर पेज नंबर बाईस पे आइए, वहां लिखा होगा बतलाइए तो भला, ग्रुप और इलेक्ट्रॉनिक तश्कील, देखिए बतलाइए तो भला, वो कट कर दीजिए, उस पर जो सवालात होंगे आप बतलाइए तो भला के जो सवालात होंगे वो सवालात कट कर दीजिए। और उसके बाद होगा क्या आप जानते हैं, उसी पेज पर पेज नंबर बाईस पर होगा क्या आप जानते हैं, उसको भी कट कर दीजिए। पेज नंबर तेईस पे बतलाइए तो भला, दौरी जदौल के नीचे देखिए, दौरी जदौल बना है उसके नीचे देखिए बतलाइए तो भला, उसको कट कर दीजिए। पेज नंबर चौबीस पे आइए, जरा याद कीजिए, पेज नंबर चौबीस पे होगा जरा याद कीजिए, उसको कट कर दीजिए। पेज नंबर सत्ताईस पे इंटरनेट मेरा दोस्त, ये सवालात तो आते भी नहीं है, फिर भी कट कर दीजिए उसको। पेज नंबर अट्ठाईस पे आइए, क्या आप जानते हैं, देखिए वहां पर होगा पेज नंबर अट्ठाईस पे क्या आप जानते हैं, उसको कट कर दीजिए। तो ये अनासिर की दौरी जमात बंदी के इतने से आपके यहाँ पर कट कर दिए गए सवालात। क्या आप जानते हैं, आइए दिमाग पर जोर दिए, ये सवालात आपको पढ़ना ही नहीं है, ठीक है। जो जो यहाँ पर कट किया आप उस पर निशान लगा लीजिए, वो आपको उतना syllabus पढ़ना नहीं है इस सबक में का। अगला सबक पे जाते हैं, कीमियाई तामुलात और मसावात, पेज नंबर तीस पे देखिए, पेज नंबर तीस निकालिए आप, उसमें मिलेंगे आपको, जरा याद कीजिए, एकदम शुरुआत में है, उसके तीन सवालात है, है ना, वो तीनों सवालात कट कर दीजिए। और कीमियाई तामुल पैराग्राफ है वहां पर देखिए, कीमियाई तामुल हेडिंग होंगी और उसका पूरा पैराग्राफ है, वो पैराग्राफ भी कट कर दीजिए। पेज नंबर तीस पे देखिए मुकम्मल टेबल तीन सौ एक, पेज नंबर तीन पर मुकम्मल टेबल तीन सौ एक जो है वो टेबल ही खत्म कर दीजिए। पेज नंबर तीस पर ही है, टेबल तीन सौ एक के नीचे अमल कीजिए, देखो लिखा होगा वही पेज पर टेबल के नीचे अमल कीजिए, वो अमल पूरा उड़ा दीजिए, पूरा अमल, कोई अमल नहीं करना उसके अंदर से, ठीक है। पेज नंबर इकतीस पे आइए तो एक टेबल मिलेगा तीन आचार्य तीन, पेज नंबर इकतीस पे देखिए आप, उसके नीचे तलाश कीजिए लिखा हुआ है, तलाश कीजिए, है ना, येलो कलर से होगा देखिए, तो उसको कटअप कर दीजिए, उसको काट दीजिए। पेज नंबर तैतीस पे आइए, अमल कीजिए, एक हेडिंग होंगी, उसको कट कर दीजिए। क्या आप जानते हैं, इसको कट कर दीजिए, और तलाश कीजिए, इसको कट कर दीजिए। तो ये इतने जो है पेज नंबर तैतीस पे अमल कीजिए, हेडिंग होंगी देखिए आप, उसको कट कर दीजिए। क्या आप जानते हैं, एक और हेडिंग होगी, उसको कट कर दीजिए। तलाश कीजिए, उसके जितने भी सवालात है, क्या आप जानते हैं, वो सब कट कर दीजिए, अमल कीजिए, सब कट कर दीजिए। पेज नंबर पैंतीस पे आइए, आइए दिमाग पर जोर दे, उस पर कुछ सवालात होंगे, वो सवालात कट कर दीजिए। पेज नंबर छत्तीस पे आइए, वहां भी होगा आइए दिमाग पर जोर दे, उसके सवालात भी कट कर दीजिए। और और एक होगा अमल कीजिए, तरकीबी अमल, देखिए वहां पर।
तरकीबी अमल, वो भी कट कर दीजिए, तरकीबी अमल नहीं आने वाला आपको। पेज नंबर सैंतीस पे आइए, थर्टी सेवन पर ज़रा याद कीजिए, हेडिंग होंगी वहां पर। पेज नंबर थर्टी सेवन पर ज़रा याद कीजिए, हेडिंग होंगी, वो हेडिंग वो देखिए, उसको कट कर दीजिए, वो भी नहीं आने वाली आपको, ठीक है। अब पेज नंबर थर्टी नाइन पर आइए, उनचालीस पर, हरारत गिर हरारत जा, वहां पर लिखा होगा अमल कीजिए, वो अमल भी नहीं करना है आपको। हाँ, पेज नंबर उनचालीस पे हरारत गिर हरारत जा, वो अमल भी नहीं करना है। और नीचे आइए और देखिए लिखा होगा आइए दिमाग पर जोर दे, और उस पर कुछ सवालात होंगे, वो सवालात भी कट कर दीजिए। और और होगा बताइए तो भला, वो सवालात भी कट कर दीजिए, बताइए तो भला के। पेज नंबर इकतालीस पे आइए, क्या आप जानते हैं, वो कट कर दीजिए। पेज नंबर बयालीस पे आइए, क्या आप जानते हैं, आऊंगा वहां पर पेज नंबर बयालीस पर, उसको कट कर दीजिए। और आइए दिमाग पर जोर दे, उसको भी कट कर दीजिए पेज नंबर बयालीस पर। पेज नंबर फोर्टी थ्री पे आइए, तो वहां पर मिलेगा आपको बतलाइए तो भला, वो कट कर दीजिए। और क्या आप जानते हैं, ये भी कट कर दीजिए, ठीक है। ये जाते लिखा हुआ है, जानते हैं एक्चुअल में वो, क्या आप जाते जानते हैं, उसको भी कट कर दीजिए। पेज नंबर तिरालीस पे। पेज नंबर चौवालीस पर या फोर्टी फोर पर तलाश कीजिए, वैसे भी ये सवालात नहीं आते तलाश कीजिए वाले, उसको कट कर दीजिए। और सरगर्मी होंगी उसको कट कर दीजिए। तो ये इतने सवालात आपके उस सबक में से गए। अब सबक नंबर बरकी रहो के असरात देखते हैं, उसमें से आपको क्या क्या कट करना है। सैंतालीस पेज पे जो भी होगा जरा याद कीजिए, वो पूरा कट करना है। और पूरा पैराग्राफ उसके नीचे होगा वो भी कट करना है। और मुशाहिदा करके बहस कीजिए, देखो एक उन्वान लिखा होगा वहां पर, वो मुशाहिदा करके बहस कीजिए, वो भी कट कर दीजिए, वो उसमें से वो उसमें से कुछ नहीं आने वाला है। फिर उसी सैंतालीस पर जरा याद कीजिए और पूरा पैराग्राफ। फिर अड़तालीस पे आइए, जरा सोचिए, जरा सोचिए, ठीक है। सैतालीस अड़तालीस पे आइए, जरा सोचिए, वो कट कर दीजिए। उनचास पे आइए पेज नंबर, इसे हमेशा जहन में रखे, इसे हमेशा जहन में रखिए, देखिए वो भी कट कर दीजिए, आपके पेज नंबर उन उनपचास पे मिलेगा। और मिलेगा तलाश कीजिए, वो भी कट कर दीजिए। पेज नंबर पचास पे देखिए, क्या आप जानते हैं, वो भी कट कर दीजिए। पेज नंबर इक्यावन पे देखिए, मिसाल एक और दो हल करदा, पेज नंबर इक्यावन पे मिलेंगे आपको हल करदा मिसाल, ठीक है। लेकिन याद रखिए सफ़ा इक्यावन पर मिसाल तीन और चार है। क्या बोला है, हमारे पास जो सर्कुलर आया बच्चों उसमें मिसाल एक और दो है सफ़ा इक्यावन पर, लेकिन आप सफ़ा इक्यावन पर देखेंगे तो आपको तीन और चार मिलेंगी, लेकिन सर्कुलर में एक और दो लिखा है, तो आप एक और दो कट कर दीजिए, तीन और चार रहने दीजिए, ठीक है।
हाँ ये इसलिए लिखा मैंने, आप कंफ्यूज ना हो। पेज नंबर बावन पे देखिए साइंसदा का तारुफ है ना, वो कट कर दीजिए। और आगे होगा इसे हमेशा जहन में रखिए, वो भी कट कर दीजिए, उस पर जो सवालात होंगे वो जो भी होंगे। और पेज नंबर 57 पे हेडिंग होगी गैल्वेनोमीटर, पेज नंबर सत्तावन पे हेडिंग होगी गैल्वेनोमीटर, वो भी कट कर दीजिए। तो ये जो जो बता रहा हूँ मैं पेज नंबर के हिसाब से वो कट करते जाइए आप। अब देखिए पेज नंबर अट्ठावन पे आइए आप, वहां लिखा होगा साइंसदा का तारुफ, वो कट कर दीजिए बच्चों, वो आपको निकाल दिया गया है। पेज नंबर 59 पे आइए, मुतबादिल रौ और रास्त बरकी रौ, और आगे देखिए मुतबादिल रौ और बरास्त बरकी रौ गुज़िश्ता जमातों में आप पढ़ा है तक, है ना, ये पूरा कट कर दीजिए। आप वहां देखेंगे तो आपको नजर आएगा इस तरह का। आप देखिए पेज नंबर 60 पे आइए, पेज नंबर 60 पर, तो आपको मिलेगा रास्त बरकी जनरेटर, है ना, रास्त बरकी जनरेटर तैयार करने के लिए क्या करना होगा, देखिए ऐसा लिखा होगा। वो पैराग्राफ है ना, वो उड़ा दीजिए, उसमें से कुछ नहीं आने वाला, ये सवाल भी नहीं आने वाला, और ये रास्त बरकी रहो जनरेटर में से डीसी जनरेटर में से कुछ सवाल नहीं आने वाले, उसको कट कर दीजिए। आपके text book आप खोलिए किताब, तो उस पर आपको नजर आएगा। अब हरारत पे आते हैं, तो हरारत पे देखो पेज नंबर 62 पे आइए अमल करके देखें, ये कट कर दीजिए। आप जो जो यहाँ पर लिखा हुआ है उसको आप अपनी text book में यहाँ पर जो है कट करते चलिए, तो आपको समझ में आएगा। ये कट करना है मतलब मैं हेडिंग बता रहा हूँ, उसके ऊपर जो सवालात होंगे, उसके ऊपर जो लिखा होगा आइए अमल कीजिए, उसके नीचे जितना होगा वो आपको सब वहां से निकाल देना है, ठीक है। पेज नंबर 67 पे देखिए साइंसदानों का तारुफ, ये पूरा खत्म कर देना आपको। पेज नंबर 69 पे वो इत्तलाती मौसलाती टेक्नोलॉजी से ताल्लुक, वो भी कट कर दीजिए। और पेज नंबर सत्तर इकहत्तर पे देखिए मिसाल दी हुई एक, जीरो दर्जा हरारत के बर्फ की सील, देखिए वहां पर लिखा होगा, आप अगर text book में देखेंगे तो आपको ऐसे ही मिलेगा, जीरो दर्जा हरारत, वो पूरा उड़ा दीजिए वहां से, वो खत्म कर दीजिए, ठीक है, वो आपके syllabus से निकल चुका है। तो ये लगाते जाइए आप निशान, तो बच्चों आपके लिए आसान हो जाएगा। अब आगे बढ़ते पेज नंबर 73 निकालिए। पेज नंबर 73 पे देखेंगे आप बच्चों तो वहां पर आपको मिलेगा अमल दो, एक धाती बर्तन में पांच रुपए का सिक्का रखिए, वो दूसरा अमल वो नहीं आएगा आपको, वो आप कट कर दीजिए। और तीसरा अमल जो भी है वो भी नहीं आएगा, यानी पेज नंबर तिहत्तर पे अमल दो, अमल तीन, ये दोनों नहीं आने वाले। और पेज नंबर पचहत्तर पे सीधे हाथ का एक कॉलम मतलब टेबल होगा, देखिए टेबल होगा पेज नंबर पचहत्तर पर, तो उसके सीधे हाथ से तीसरे कॉलम से छठा कॉलम, एक दो तीन गिनिए ऐसा, तीसरे से छठा कॉलम, उसको कट कर दीजिए, वो नहीं आने वाला है, वो टेबल ही नहीं आता एक्चुअल में, उसका टेंशन ही मत लीजिए, वो टेबल ज्यादा पूछा नहीं जाता है। अब देखिए यहाँ पर पेज नंबर छिहत्तर पर सितारों की झिलमिलाहट, ट्विंकल ऑफ स्टार, उसको कट कर दीजिए, उसका सवाल नहीं आएगा आपको। ट्विंकल ऑफ स्टार, सितारों की झिलमिलाहट, वो सवाल नहीं आएगा आपको, उस पर जो सवाल आता है एग्जाम में वो नहीं आएगा। बताइए तो भला, उसी पेज पर होगा, देखिए पेज नंबर 76 पर बताइए तो भला, उसको कट कर दीजिए। पेज नंबर 77 पर देखिए, आइए दिमाग पर जोर दे, इसको कट कर दीजिए। नोट, अब यहाँ पर देखिए पेज नंबर 77 पर लिखा है बताइए तो भला, सर्कुलर जो गवर्नमेंट से आया है, लेकिन पेज नंबर 77 पे आपको बताइए तो भला कहीं पर भी नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा आइए दिमाग पर जोर दे, तो आप उसको कट कीजिए, आइए दिमाग पर जोर दे, है ना। तो ये पेज आप अगले मश्क पे आते हैं, अगले मश्क बोल रहा हूँ, अगले सबक पे आते हैं, अच्छे का इस्तेमाल। तो पेज नंबर 82 निकालिए और उसमें अमल कीजिए, 1 से 7 पूरा देखिए अमल होगा, वो अमल कट कर दीजिए, वो आपको वहां से कट करना है। पेज नंबर 87 पे आइए तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या आप जानते हैं, ये कट कर दीजिए, आपको वो पूरा कट करना है। पेज नंबर 90 पे देखिए इनराफी दूरबीन, इनराफी दूरबीन देखिए पेज नंबर 90 पे, वो आपको वहां से खत्म करनी है, इनराफी और दूरबीन आपके syllabus से निकाला गया है। तो आगे बढ़ते बच्चों, फल्जियात देखिए, मेटलर्जी। अब मेटलर्जी में आपको क्या क्या करना है, पेज नंबर 93 पे देखिए लिखाएगा जरा गौर कीजिए, तो जरा गौर कीजिए को आप कट कीजिए, आप, आप गौर नहीं करना है आपको उसके ऊपर, क्योंकि इस साल जो कोरोना की वजह से आपको उसके ऊपर गौर ही नहीं करना है, है ना, तो निकाल दीजिए। और उसके बाद और होगा धातुओं के तबई खुसूसियात, एक हेडिंग होगी देखिए, है ना, धातुओं की तबई खुसूसियात, तो वो पैराग्राफ कट कर दीजिए। धातुओं की तबई खुसूसियात के बारे में जो भी लिखा होगा उसको कट कर दीजिए। पेज नंबर 94 पे आइए तो आपको मिलेगा क्या आप जानते हैं, ये भी कट कर दीजिए आप। पेज नंबर 95 पे आइए, लिखांगा सोडियम और पोटेशियम धातें पानी के साथ बहुत तेजी से अमल करती है, हाइड्रोजन गैस खारिज होती है और उसकी मसावत। आप पेज नंबर 95 पे देखेंगे तो ये जुमला मिलेगा आपको, और उसके नीचे उसकी दो मसावतें लिखी होंगी, कीमियाई मसावतें, वो जुमला और वो दोनों कीमियाई मसावतें आप कट कर दीजिए बच्चों। पेज नंबर पंचानवे पर सोडियम और पोटेशियम धातें ऐसा लिखा हुआ होगा पेज नंबर पंचानवे पर ये जुमला, और उसके नीचे दो मसावत होंगी नीचे, वो मसावतें कम कर दीजिए। पेज नंबर 96 पे आइए तो अमल कीजिए लिखा होगा, उसके सवाल जो है अमल जो भी करना है वहां पर वो अमल पूरा कट कर दीजिए, अमल करना ही नहीं आपको, उसके ऊपर सवाल नहीं आने वाले। 98 पे आएंगे आप पेज नंबर, तो अमल कीजिए में देखिए पोटेशियम आयोडाइड का अमल नहीं करना है, वो पेज नंबर अट्ठानवे पे आप देखेंगे अमल कीजिए तो उसमें होगा सोडियम, वो तो उसमें पोटेशियम आयोडाइड भी होगा, देखिए तीन अमल, तो पोटेशियम आयोडाइड के अमल को वहां पर कट कर दीजिए आप। आप 101 पे इंटरनेट मेरा दोस्त, ये तो आता ही नहीं है, और 102 पर होगा क्या आप जानते हैं, उसको कट कर दीजिए, उसके जो मालूमात दी गई वो कट कर दीजिए। पेज नंबर 105 पे आइए, क्या आप जानते हैं, उसको कट कर दीजिए। मालूमात हासिल कीजिए, उसको कट कर दीजिए। पेज नंबर 105 आप निकाल कर देखेंगे तो आपको मिलेगा। पेज नंबर 108 पे आइए, क्या आप जानते हैं, वहां भी एक हेडिंग होगी, उसको कट कर दीजिए। और मालूमात हासिल कीजिए, वहां भी एक हेडिंग होगी। तो 105 और 108 से आपको क्या आप जानते हैं, मालूमात हासिल कीजिए, ये चीजें कट करनी है। तो फल्जियात जो आपका चैप्टर है मेटलर्जी, देखिए उसमें से इतनी चीजें आपको कट करनी है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं। नौवां सबक कार्बनी मुरक्कबात, देखिए 110 पेज नंबर पे देखिए, जरा याद कीजिए, इसको कट कर दीजिए। बताइए तो भला, इसको कट कर दीजिए। पेज नंबर 112 पे आइए, क्या आप जानते हैं, इसको कट कर दीजिए। पेज नंबर 116 पे आइए, नीले टेबल की मालूमात नहीं है, वो जो टेबल है ना नीला टेबल, उसमें मालूमात जो है वो नहीं है, अपने को अपने को पढ़ना ही नहीं है वो मालूमात। हाँ, वो तो नीले टेबल की मालूमात नहीं है, उसको पढ़ना नहीं है, ठीक है। पेज नंबर 127 पे आएंगे तो आप लिखेंगे वहां पर क्या आप जानते हैं, उसके ऊपर वो कट कर दीजिए, उसकी मालूमात हमको नहीं लेनी है, उसमें से सब क्वेश्चन भी नहीं आएंगे। और 100 पेज नंबर 128 पे देखिए, साइंसी कैप्सूल एक हेडिंग होंगी और उसके ऊपर उसके बारे में कुछ लिखा हुआ होगा। साइंसी कैप्सूल एक हेडिंग होंगी पेज नंबर 128 पे और उसके बारे में कुछ लिखा होगा, उसको कट कर दीजिए बच्चों, वो पूरा कुछ नहीं आने वाला है उसके अंदर। और पेज नंबर 131, 132, 133, हाँ देखिए ये जरा गौर से देख लीजिए इसको, जरा इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे आप। पेज नंबर 131, 132, 133, उसमें ना कुछ टेबल्स बने होंगे, 132, 33 और 131, जो भी टेबल होंगे टेबल को काट दीजिए। टेबल के बारे में जो मालूमात होगी मालूमात भी काट दीजिए। फिर से बता रहा हूं, पेज नंबर 31, 132, 133 पर जो टेबल होगी वो टेबल और उसके बारे में जो मालूमात होंगी वो पूरा कट कर दीजिए, उसमें से कोई भी सवाल नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये कार्बनी मुरक्कबात थे बच्चों। आप खिलाई मालूम है मुहिमात पे जाएंगे यानी स्पेस मिशन पे, तो आप देखो यहाँ पर पेज नंबर 135 पे आपको मिलेगा क्या आप जानते हैं, एक ही पेज पर, पेज नंबर 135 पे आपको मिलेगा क्या आप जानते हैं, जरा याद कीजिए, बताइए तो भला। ये तीनों चीजें आपको वहां पर मिलेगी, वो तीनों को कट कर दिए, उसमें क्वेश्चन भी होंगे तो वो भी कट कर दीजिए। 136 पे आइए तो वहां लिखा होगा नीचे इत्तलाती मौसलाती टेक्नोलॉजी से ताल्लुक, उसमें तो आपको पढ़ना भी नहीं है, वैसे भी सवाल नहीं आते तो कट कर दीजिए। पेज नंबर एक पे आइए, वहां लिखा हुआ क्या आप जानते हैं और एक चौकटा बना हुआ होगा चौकोन, वो कट कर दीजिए। और उसी पेज पर एक पर हल करदा मिसालें हैं, वो हल करदा मिसालें जो है कट कर दीजिए। जितनी भी मिसालें होंगी पेज नंबर एक पर जो हल करदा मिसालें होंगी वो पूरी मिसालें जो भी होंगी कट कर दीजिए। पेज नंबर 141 पे आओ, वहां लिखा होगा क्या आप जानते हैं और चौकोन बना होगा, उसको भी कट कर दीजिए बेटे, बच्चों वो भी नहीं आने वाला आपको, वो आपके हिसाब से निकल चुका है। पेज नंबर 142 पे आइए, उसमें राकेश शर्मा, कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स के बारे में मालूमात दी गई है। इसमें से कभी कभी खाली जगह पूछी जाती है, इनके बारे में कुछ एक आध सवाल आता था, अब वो सवाल नहीं आएगा, वो कट कर दीजिए आप, तीनों के बारे में से कोई सवाल नहीं आएगा। और पेज नंबर एक पर देखें, साइंसदानों का तारुफ है ना, विक्रम साराभाई होगा, देखो वहां पर विक्रम साराभाई करके लिखा होगा, वो साइंसदान होगा, उसका भी तारुफ नहीं पूछा जाएगा। तो ये सवालात इसमें से आते थे बच्चों, तो ये सवालात आपको ये इतने जो बताते जा रहा हूं मैं, आप इसको कट करते जाइए, ये आपको पढ़ना ही नहीं है। सबसे पहले आप text book में कट कीजिए तो आपको याद रहेगा, नहीं तो आप बिना मतलब का आपका जो टाइम वेस्ट होगा और उसके ऊपर सवालात नहीं आएंगे। वैसे मैं आपको बताते जाऊंगा, वो जो जो आप वीडियो देखेंगे मेरे, तो वीडियोस में जो है वो मैं बताऊंगा कि ये आपके सवाल से निकल चुका है, इसलिए इसको मत पढ़िए, तो आप उसका टेंशन मत लीजिए। फिर भी आप अपने जो text book है उसमें से निशान लगाते जाइए। तो ये दस सबक के बच्चों कुछ सवालात ये जो निकाल दिए गए आपके syllabus से वो थे। उम्मीद है आपने एक टिक मार्क कर लिया होगा। आप इसी तरह लेटेस्ट न्यूज़ के लिए और बहुत सारी मालूमात के लिए RAHBAR ACADEMY को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि जो बच्चों को नहीं मालूम है कौन कौन से सवालात निकल चुके हैं, कौन कौन से topic निकल गए हैं, ताकि वो भी वो समझ जाए और उनको भी ये चीज़ें मिल जाए। जज़ाकल्लाह ताला खैर।